आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी को E.D. ने Rouse Avenue Court में पेश किया. राउज आवन्यू कोट में मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाय जी के लिए दलीले वकीलों नहीं रखी अर्विंद केजरिवाय जी ने खुद मात्र साथ मिनट की एक स्टेटमेंट में इनफोर्समेंट डिरेक्टोरेट के सारे केस को ध्वस्त कर दिया वो मात्र साथ मिनट के लिए बोले लेकिन उस साथ मिनट में इडी का केस कितना निराधार है कितना बेबुनियाद है बिना किसी कारण के एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर को उठाया गया है ये मात्र साथ मिनट में दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी ने कोट के सामने रख दिया क्योंकि कोट की प्रोसीडिंग बंद कमरे के अंदर होती है जो वकील वहाँ पे मौझूद थे, जो जज वहाँ पे मौझूद थी, जो मीडिया वाले वहाँ पे मौझूद थे उन्होंने तो अर्विंद केजरिवाल जी की इस बात को सुना लेकिन पूरा देश और पूरी दुनिया अर्विंद केजरिवाल जी की बात को सुन सके अर्वन केजरिवाय जी ने राउज आवन्यू कोट के सामने एक कहा, ये केस पिछले पौने दो साल से चल रहा है, 17 अगस्ट 2022 को CBI का पहला केस फाइल हुआ था, और 22 अगस्ट 2022 को ECIR फाइल हुई थी, मुझे गिरफतार किया गया है, ना तो किसी कोट ने मुझे दोशी तक करार दिया है और ना ही मेरे उपर कोई मुकदमा चला है, ना ही मेरे उपर कोई आरोप तैव हुआ है, और ना ही मेरे उपर कोई आरोप लगे हिए। अभी तक इस केस में CBI ने 31,000 पेज कोट में फाइल किये हैं और 294 विटनिस को एक्जामिन किया है ED लगभग 162 विटनिस को एक्जामिन कर चुकी है और 25,000 पेज फाइल कर चुकी है इन सारे विटनिस और कागजों को मिला कर मुझे क्यों गिरफतार किया गया है मेरा नाम सीधे सीधे सिर्फ चार स्टेटमेंट में आता है उसे मैं आपके सामने रखने की इजाज़त चाहता हूँ मेरा नाम चार जगां आ रहा है सबसे पहले हैं C. अर्विंद C. अर्विंद मनीश सिसोधिया जी के सेकरटरी थे उन्होंने ये बयान दिया कि एक दिन वो मेरे घर में मेरी मौजूदगी में उन्हें मनीश सिसोधिया जी ने कुछ एक्साइस के डॉक्यूमेंट हैंड ओवर किये उन्होंने ये नहीं कहा कि कुछ पैसे दिये ऐसा कोई भी आरोप नहीं है मैडम मेरे घर में धेरों विधायक, मंत्री और अधिकारी आते हैं उनके सेकरटरी आते हैं वो आपस में खुसुर-पुसुर करते हैं और डॉक्यूमेंट भी एक्शेंज करते हैं मुझे क्या पता कि कौन किसको क्या दे रहा है क्या ये एक बयान एक मौझूदा मुख्यमंत्री को गिरफतार करने के लिए काफी है मगुंटा श्रीनिवास रेड़ी, MSR ये जगन रेड़ी के पाटी के सांसत थी MSR एक दिन, 16 मार्च 2021 को साड़े चार बज़े मेरे दफतर आए इससे पहले उन्होंने, 10 तिन पहले मुझे एमेल लिखी थी मैं एक सांसत हूँ और मुख्यमंत्री से मिलना चाहता हूँ मेरे ओफिस से उन्हें 10 दिन बाद के मिलने का समय दिया गया वो साड़े चार बज़े मेरे पास मिलने के लिए आए मैं किसी बज़े से जल्दी में था तो उन्होंने मेरे से कहा कि मुझे दिल्ली में अपना Family Charitable Trust खोलना है उसके लिए मुझे जमीन चाहिए हमने कहा कि जमीन हमारे अंदर नहीं आती है LG साहब के अंदर आती है आप चिठी दे दीजिए मैं LG को ये चिठी पहुचवा दोगा 16 सितंबर 2022 को उनके घर पे रेड होती है उनसे पूछा जाता है कि क्या आप केजरिवाल जी से मिले थे उन्होंने कहा कि हाँ मैं मिला और मैं केजरिवाल जी से अपनी फैमिली ट्रस्ट के लिए जमीन मांगने के लिए गया था ये 16 सितंबर 2022 को सेक्शन 17 में जिकर है 5 महीने के बाद 10 परवरी को उनके बेटे को गिरफतार कर लिया जाता है उसके बावजूद वो अपनी स्टेटमेंट पर कायम रहते हैं जब 5 महीने तक उनका बेटा गिरफतार रहता है तो फिर वो तूट जाते हैं 16 जुलाई उनके पिता जी अपना स्टेटमेंट बदल लेते हैं 16 जुलाई को वो बयान 16 जुलाई को वो अपना बयान बदल लेते हैं और 18 जुलाई को उनका बेटा छूट जाता है, उसके बाद उनका कोई स्टेटमेंट नहीं आता, बयान पर बयान हो रहे थे, जब तक वो अपना बयान मेरे खिलाफ नहीं दे रहे थे, जैसे ही उन्होंने मेरे खिलाफ बयान दिया, बेटा भी छूट गया और बयान होने भी बंद हो गये, और 3 को माफी नामा भी हो गया, मिशन कामियाब हो गया, इसका मतलब, ED का मकसद केवल और केवल मुझे फसाना था, सेक्शन 50 में MSR के तीन स्टेटमेंट हुए, तीनों बराबर हैं, इन में से एक एक स्टेटमेंट को ही तवज्जो क्यों दे गए, क्या जाज की गए कि इन में से एक सही है और बाकी दो गलत है, जो 25,000 पेज ED ने फाइल किये, उन 25,000 पेज में जो केजरी वाल के खिलाफ स्टेटमेंट है, सिर्व उसको लगाया गया, बाकी दोनों स्टेटमेंट दबा दिये गए, आखिर ऐसा क्यों है, कोट के सामने तीनों स्टेटमेंट लाने चाहिए थे, ताकि कोट डिसाइड कर सके कि सच्चाई आखिर कर क्या है, तीसरा स्टेटमेंट है उनके बेटे का रागा मगुंटा को 16 सितंबर को उसके घर पर रेड होती है और उसका बयान दिया जाता है 10 फरवरी को उसको गिरफतार किया जाता है उसके बाद उसके 5 बयान लिये जाते हैं उसमें वो यही बोलता है जो उसने पहले बोला है 5 महीने तक वो जेल में रहता है उसके बाद 16 जुलाई को जब पिताजी बयान बदल देते हैं तो 18 जुलाई को उसको छोड़ दिया जाता है उनके 7 बयान हुए जिसमे से 6 में वो मेरे खिलाफ नहीं बोलते और 7 में जैसे ही वो मेरे खिलाफ बोलते हैं उसके बाद उनका कोई statement नहीं होता है उनको जेल से छोड़ दिया जाता है, उनको माफी नामा दे दिया जाता है, ये जो छे स्टेटमेंट है, ये रिकॉर्ड में नहीं लगाए जाते हैं, चौता है शरद रडडी, शरद रडडी के केस में 16 सितंबर में उसके यहां रेड हुई, उसने मेरे खिलाफ कुछ नहीं बोला, 9 नवंबर को उसने मेरे खिलाफ कुछ नहीं बोला, 10 नवंबर को उसकी गिरफतारी हो गई, उसके बाद उसके 9 बयान दर्ज किये जाते हैं, जिसमें वो मेरे खिलाफ कुछ नहीं बोलता, उसके बाद 6 महीने गिरफतार रहने के बाद 25 अपरल को वो टूट जाता ह और वो केवल इतना कहता है कि मैं विजे नायर के साथ CM सहाब के पास गया था CM सहाब जलदी में थे तो CM सहाब ने कहा कि विजे के टच में रहो विजे अच्छा लड़का है मैं केवल ये जानना चाहता हूँ कि क्या ये चार स्टेटमेंट एक मौझूदा मुख्यमंत्री को गिरफतार करने के लिए परियाप्त है नमबर दो जो 30,000 पेज फाइल किये गए हैं ये 30,000 पेज के अलावा एक लाख पेज एडी के दफ्तर में पड़े हुए हैं जो हमारी बेगुनाही साबित करते हैं जो हमारी बेगुनाही के सबूत हैं उनको कोर्ट के सामने नहीं लाया गया शराब घोटाले का पैसा आखिर कहा है आरोफ लगाया जा रहा है कि 100 करोड रुपे किसी साउथ लोबी ने शराब की पॉलिसी बनाने के लिए आमादमी पार्टी को दिया यह जस्टिस संजीव खन्ना का ओडर है इस मौके पर अर्विन केजरिवाल जी ने जो जज़साइबा थी उनको जस्टिस संजीव खन्ना जी का ओडर पकड़ाया जस्टिस संजीव खन्ना के ओडर में पेज 22 के पैरग्राफ 12 में कहा गया है कि 100 करोड रुपे रिश्वत का मामला डिबेट के लायक है इसका मतलब है कि ये रिश्वत का मामला संदेह में है इसका मतलब इस रिश्वत के मामले का कोई भी सुबूत नहीं है असले शराब गोटाला शुरू होता है एडी की जाच के बाद जब E.D. की जाँच शुरू होती है E.D. की जाँच के दो मकसद थी पहला मकसद था आम आदमी पार्टी को करश करना आम आदमी पार्टी को भरष्टाचारी साबित करना खुद फैलाना कि आम आदमी पार्टी ने शराब घोटाला किया है E.D. का दूसरा मकसद था इसके पीछे एक extortion racket चलाना जिसके जरीए वो पैसा इकठा कर सके शरद रेड़ी के केस में शरद रेड़ी को जमानत दो कारण से मिली सबसे पहले शरद रेड़ी ने मेरे खिलाफ बयान दिया और शरद रेड़ी ने गिरफतार होने के बाद 55 करोड रुपे का चंदा भारतिय जन्ता पार्टी को दिया गिरफतार होने के बाद 55 करोड रुपे के बांड शरद रेड़ी ने खरीदे और उसके बाद उसे जमानत मिल गए इससे मनी ट्रेयर साबित हो जाता है गिरफतार होने के बाद उसने 55 करोड रुपे का चंदा भारतिय जन्ता पार्टी को दिया भारतिय जन्ता पार्टी में ये पैसा सीधा तौर पे उनके अकाउंट में गया इससे मनी ट्रेल साबित होती है यही पूरी जाच का मकसद था कि एक तरफ आम आदमी पार्टी को करश करना एक स्मोक स्क्रीन क्रियेट करना और पीछे से एक्स्टॉर्शन करना ये बयान आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवार जी ने राउजावन्यू कोट में दिया ये बयान साफ साफ साबित कर देता है कि उनको सिर्फ चार ऐसे बयान के अधार पर गिरफतार किया गया है जिन बयानों का कोई अधार नहीं है जिन बयानों को देने से पहले उन व्यक्तियों ने कई ऐसे बयान दिये जहां पे उन्होंने कहा हम अर्विंद केजरिवाल को नहीं जानते हैं हम अर्विंद केजरिवाल को नहीं मिले लेकिन महीनों में जेल में रहने के बार उनके बयान पलट जाते हैं तो आज अर्विंद केजरिवाल जी ने राउज आवन्यू कोट के सामने अपना पूरा बयान रखकर ED के सारे केस को द्वस्त कर दिया आज अर्विन केजरिवाल जी ने अपना बयान सामने रखकर पूरे देश के सामने ये साबित कर दिया कि ED का असली मतलब है extortion directorate कि ED का प्रयोग किया जाता है extortion करने के लिए और असली शराब घोटाला शुरू हुआ ED की जाँच के बाद जब इस शराब घोटाले की जाँच के माध्यम से पैसे शराब कारोबारियों से extortion किये गए थांकिए देखिए सुनीता केजरिवाल जी अर्विंद केजरिवाल की पत्नी है अर्विंद केजरिवाल का पूरा परिवार आमादमी पार्टी के हर नेता का पूरा परिवार शुरू से इस संघर्ष में आमादमी पार्टी के साथ खड़ा रहा है अर्विंद केजरिवाल जब से इंडिया अगेंस्ट करॉप्शन मूव्मेंट में आए जब से आमान्मी पाटी बनी उस पूरे संघर्ष में उनका पूरा परिवार उनके साथ एक चटान के तौर पर खड़ा रहा है उनको सपोर्ट किया है इस उतार चड़ाव वाले सफर में इस संघर्ष में सुनीता केजरिवाल जी उनके बुजर्ग माता पिता उनके दोनों बच्चे हमेशा अर्विंद केजरिवाल जी के साथ खड़े रही है आमान्मी पाटी के साथ खड़े रही है आज भी इस मुश्किल समय में भी उनका पूरा परिवार इस संघर्ष में साथ में है और इस संघर्ष में साथ में रहेगा। देखिए ये बिल्कुल साफ है कि ED और CBI का प्रयोग विपक्ष को खतम करने के लिए किया जा रहा है। विपक्ष के सभी मेताओं के उपर एक-एक करके एक-एक करके केस लगाये जाते हैं। जो भारतिय जनता पार्टी में आ जाता है उसके उपर केस खतम कर दिये जाते हैं। चगन बुझबल के केस में ऐसा हुआ कि ED ने कहा कि हमारी फाइल खो गई है इसलिए हम केस बंद कर रहे हैं। और आज फिर से यही मामला सामने आया है। तो यह बिलकुल साफ है।